Hello friends, welcome to PK Technical World. Friends, today in this video I will explain postcolonial literature in detail. आज के इस वीडियो में हम postcolonial literature को डिटेल में एक्सप्लेन करेंगे। postcolonial को एक्सप्लेन करने से पहले हम थोड़ा सा colonial literature को टच करते हैं कि colonial literature किसे कहते हैं। फिर हम postcolonial literature की तरफ आएंगे कि postcolonial literature क्या है, इसके मेन राइटर्स कौन-कौन से हैं, इसके मेन वर्ड्स कौन-कौन से हैं और इसके साथ मतलब रिलेटेड जितने भी छोटे-छोटे टॉपिक्स हैं उनको मैं एक्सप्लेन करूंगा। तो चलो दोस्तों शुरू करते हैं आज की ये वीडियो। सबसे पहले आते हैं colonial literature की तरफ। colonial literature को सबसे पहले हम इसलिए एक्सप्लेन करते हैं ताकि आप लोगों को postcolonial literature का अच्छे से समझ आ जाए। तो दोस्तों postcolonial literature वो लिटरेचर है जो कि ब्रिटिश राइटर्स ने लिखा था in the time of British colonies in Africa, in Australia, in subcontinents and different other colonies. Colonial literature तब लिखा गया था जब कॉलोनाइजेशन हो रही थी सब कॉन्टिनेंट्स में, अफ्रीका में, ऑस्ट्रेलिया में, इसी तरह से जहाँ जहाँ पर भी इन लोगों ने कॉलोनीज बनाई या बना रहे थे, ठीक है। तो उस वक्त जो लिटरेचर लिखा गया इंग्लिश राइटर्स के ज़रिए, तो उसको colonial literature कहते हैं। तो colonial literature में colonial राइटर ने लिखा कि ये जो लोग हैं जहाँ पे हम कॉलोनीज़ बना रहे हैं ये अनसिविलाइज्ड है, अनसोशलाइज्ड है, इन लोगों का रिलीजन नहीं है, इन लोगों का कल्चर नहीं है, ये लोग जंग के अलावा कुछ नहीं जानते, इनकी औरतें एग्जॉटिक हैं, इनकी जो मेल है वो लेज़ी है, वो फेमिनिन कैरेक्टर्स के मालिक हैं। इसी तरह से colonial राइटर्स ने डिफरेंट एलिगेशंस लगाए, डिफरेंट इल्ज़ामात लगाए कॉलोनाइज्ड लोगों पर जो कि अफ्रीका से ताल्लुक़ रखते थे, सब कंटिनेंट से ताल्लुक़ रखते थे, आ, इसी तरह से ऑस्ट्रेलिया से ताल्लुक़ रखते थे और फ़लस्तीन से ताल्लुक़ रखते थे। जहाँ पे भी इन लोगों ने कॉलोनीज़ बनाई उन पर इन लोगों ने इल्ज़ामात लगाए कि ये लोग जो थे ये अनसिविलाइज्ड थे। हम यहाँ पे आए, हम यहाँ पे कॉलोनीज़ बनाने जा रहे हैं या हम यहाँ पे गवर्नमेंट कर रहे हैं, तो हमारा जो मेन मकसद है वो है इन लोगों को सिविलाइज़ करना, इन लोगों को सोशलाइज़ करना, इन लोगों की लैंग्वेज को डेवलप करना। मतलब इनका मकसद ये था कि हम इन लोगों की डेवलपमेंट के लिए काम कर रहे हैं। इन लोगों की नज़र में और ये लोग कह रहे थे कि जो वाइट लोग हैं, जो कॉलोनाइज़र हैं, वो सुपीरियर है then colonised. मतलब जो वाइट लोग हैं वो ब्लैक लोगों से सुपीरियर है, वो नॉलेजेबल है, वो वेल सोशलाइज्ड है, वेल सिविलाइज्ड है, ठीक है। इन लोगों के पास टेक्नोलॉजी है, ये लोग वेल मैनर्ड है, तो ये लोग यहाँ पे आए हैं इन लोगों को सिविलाइज करने के लिए। तो इसी के जवाब में postcolonial literature लिखा गया है। दोस्तों अब आते हैं मेजर colonial राइटर्स की तरफ और उनकी वर्क्स की तरफ। तो हमारे पास है जोसेफ कॉनरेड, उसने हार्ट ऑफ डार्कनेस लिखा था, ठीक है, जो कि उसमें उसने डिफरेंट एलिगेशंस लगाए थे अफ्रीका के लोगों पर। तो उसकी जवाब में फिर चिनुआ अचेबे ने एक नावल लिखा था, उसमें उसने चिनुआ अचेबे ने उसको आंसर किया था कि हम लोग सिविलाइज्ड थे, हमारा कल्चर था, हमारा लैंग्वेज था, हमारा रिलीजन था, लेकिन जो आप लोग आए थे आप लोगों का मकसद ये नहीं था कि आप हमें सिविलाइज करें, बल्कि आप लोगों का मकसद था कि हम पे अपना जो लैंग्वेज है वो इम्पोज करें, हमारे दौलत को लूटें, हमारे जो वेल्थ है उसको लूटें। इसके बाद दूसरे नंबर पर है रुडयार्ड किपलिंग, उसने लिखा था किम। और दूसरा है पैसेज टू इंडिया, ये एक नावल है, ये एम ई एम फॉस्टर ने लिखा था। चौथी नंबर पर जो हमारे पास राइटर है वो है कैथरीन मैन्सफील्ड, उसने लिखा था the woman at the store. तो दोस्तों हर नावल की स्टोरी जो है वो कॉलोनी से ताल्लुक़ रखते हैं, मतलब जो लोग कॉलोनाइज़र थे उन्होंने ये नावल्स लिखे हैं कॉलोनाइज लोगों पर, ठीक है। तो दोस्तों ये जो लिटरेचर लिखा गया था, colonial literature लिखा गया था, इसके जवाब में फिर क्या लिखा गया, postcolonial literature लिखा गया आज़ादी के बाद, ठीक है। दोस्तों आप लोगों को मैं बताना चाहता हूँ कि सारे के सारे जो colonial राइटर्स थे वो ऐसे नहीं थे कि वो जो कॉलोनाइज्ड लोग थे उनके ख़िलाफ़ थे, बल्कि कुछ ऐसे भी राइटर्स थे जिन्होंने जो ब्रिटिशर्स थे उन लोगों की इनजस्टिस को बयान किया, उन लोगों ने जो मुज़ालिम किए इन गरीब लोगों पे वो भी अहसन तरीके से बयान किया। कुछ राइटर्स ने कॉलोनाइज्ड लोगों के हक़ में आवाज़ बुलंद की, लेकिन मोस्ट ऑफ the writer जो थे उन्होंने अपने लोगों को, अपने गवर्नमेंट को डिफेंड किया और कहा कि हम लोग यहाँ पे आए थे इन लोगों को सिविलाइज करने के लिए। तो दोस्तों ये था colonial literature. अब हम आते हैं postcolonial literature की तरफ। दोस्तों postcolonial literature वो लिटरेचर है जो कि आफ्टर डीकोलोनाइजेशन लिखा गया, मतलब जब कॉलोनीज़ ख़त्म हो गई, ब्रिटिश कॉलोनीज़ का इख्तिताम हुआ, तो उसके बाद डिफरेंट कॉलोनाइज्ड राइटर्स ने लिटरेचर लिखा। उस लिटरेचर में इन राइटर्स ने उन के रिएक्शन में नावल्स लिखे, स्टोरीज़ लिखे जो कि colonial राइटर्स ने लिखी थी। postcolonial राइटर्स ने उन लोगों को जवाब दिया, उन लोगों के एलिगेशंस को रिजेक्ट कर दिया। इसमें इन लोगों ने जवाब दिया कि आप लोग यहाँ पे इसलिए नहीं आए थे कि हमारा जो कल्चर था वो नहीं था, आप लोग हमें कल्चर देने के लिए आए थे, या हमारा रिलीजन नहीं था, आप हमें रिलीजन देने के लिए आए थे, या आप लोग हमें सोशलाइज करने के लिए यहाँ पे आए थे। ये बात आप लोगों की गलत है। आप लोग यहाँ पे आए थे, हमारे मुल्क पे आप लोगों ने कब्ज़ा किया सिर्फ़ और सिर्फ इस मकसद के लिए कि आप लोग हमारे वेल्थ को लूटें। जैसा कि आप लोगों ने सुना होगा कि हिंदुस्तान में जब ये अंग्रेज़ लोग आए तो उन लोगों ने कहा कि हिंदुस्तान सोने की चिड़िया है, ठीक है। तो इस सोने की चिड़िया को अंग्रेज़ों ने अच्छी तरह से लूटा। कोहिनूर का जो हीरा था वो भी वो लोग ले गए। और आप लोगों को पता होगा कि सोने से भरे हुए ट्रेन इंग्लैंड ले गए। तो यही बातें फिर जो postcolonial राइटर्स थे, चाहे वो अफ्रीका से ताल्लुक़ रखते थे, चाहे वो एशिया से, जहाँ से भी ताल्लुक़ रखते थे, उन लोगों ने उसको बता दिया कि आप लोग इस मकासद के लिए आए थे। उनको जो रियल फेस था ब्रिटिश गवर्नमेंट का वो शो किया। दुनिया के डिफरेंट लोगों को ये बता दिया कि हम अनसिविलाइज्ड नहीं थे, हमारा कल्चर था, हमारा रिलीजन था, हम सेक्स मैनिक नहीं थे। ये लोग जो आए थे और हम पे जो एलिगेशन लगाई है, ये इन लोगों की खामियां हैं, ये खामियां इन लोगों में ही पाई जाती हैं, लेकिन इन लोगों ने हम पे इंटेंशनली इम्पोज की हैं। आप लोगों ने एक मुहावरा सुना होगा कि जिसकी लाठी उसकी भैंस। तो उन लोगों ने जो लिखा वो लोगों ने मान लिया, एक्सटर्नल वर्ल्ड ने वो मान लिया, लेकिन असल हकीकत ये है कि ये लोग किस मकसद के लिए आए थे वो हम आप लोगों को बताएंगे। दोस्तों अब हम आते हैं थीम्स की तरफ। तो हमारे पास जो मेन थीम्स हैं postcolonial literature के, उसमें सोशल प्रॉब्लम्स आते हैं, पॉलिटिकल प्रॉब्लम्स आते हैं, वार्स आते हैं, वायलेंस आते हैं। इसके बाद हमारे पास जो है कि जो मेन जानरा को टच किया गया postcolonial literature में वो था नावल। मोस्ट ऑफ जो राइटर्स थे उन्होंने नावल्स लिखे, नावल्स के थ्रू colonial राइटर्स को आंसर किया गया। और postcolonial राइटर्स जो थे वो कंटेंट पे ज़्यादा जोर देते थे, मेन थीम पे ज़्यादा जोर देते थे इंस्टेड ऑफ स्ट्रक्चर। मतलब वो स्ट्रक्चर पे ज़्यादा फोकस नहीं करते थे, वो कंटेंट पे और मेन थीम पे ज़्यादा फोकस करते थे। अब आते हैं एडवर्ड सैयद की तरफ। तो दोस्तों एडवर्ड सैयद अपने मोस्ट इम्पॉर्टेंट एंड इन्फ्लुएंशियल जो वर्क है उसका ओरिएंटलिज्म, उसने एक बुक लिखा था।
तो उसमें वो कहता है कि अंग्रेज़ जो लोग थे उन्होंने ह्यूमैनिटी को, इंसानों को, दुनिया के लोगों को दो हिस्सों में तकसीम किया, ओरिएंट्स और ऑक्सीडेंट्स। ओरिएंट्स मतलब जो ब्लैक पीपल थे, जो गंदमी रंग के लोग थे, एशिया से ताल्लुक़ रखते थे, अफ्रीका से ताल्लुक़ रखते थे या दुनिया के दूसरे हिस्सों से ताल्लुक़ रखते थे, जहाँ पे इन लोगों ने कॉलोनीज़ बनाई थी। तो कहते हैं कि अंग्रेज़ लोग समझते हैं कि जो ओरिएंट्स हैं ये इन्फीरियर है then white people, ये अनसिविलाइज्ड है, अनसोशलाइज्ड है, इन लोगों का कल्चर नहीं है, ये लोग जो है फेमिनिन करेक्टर के मालिक हैं, मतलब ये ऐसे क्या कहते हैं हम, सॉरी फॉर सेइंग, हिजड़े किस्म के हैं, ठीक है। तो इन लोगों को सिविलाइज करने के लिए, मोरलाइज करने के लिए, एथिक्स देने के लिए हम यहाँ पे आए हैं, ठीक है। हम सुपीरियर है, हम एजुकेटेड है, हम वेल मैनर्ड हैं, ठीक है। हमारे पास टेक्नोलॉजी है, हमारे पास रिसोर्सेज हैं, हम इन लोगों की डेवलपमेंट के लिए काम कर रहे हैं। ये कौन कहता है? एडवर्ड सैयद कहता है कि अंग्रेज़ लोग ये कहते हैं। इसके बाद हमारे पास है post colonial writers and works. तो सबसे पहले जो हमारे पास है वो है एडवर्ड सैयद। एडवर्ड सैयद जो है ये father of post colonial literature है। इसका जो मेन वर्क है वो है ओरिएंटलिज्म। ओरिएंटलिज्म में इसने ऑक्सीडेंट और ओरिएंट को डिफ़ाइन किया था। ऑक्सीडेंट जो थे वो वेस्ट से ताल्लुक़ रखते थे, ठीक है। अंग्रेज़ लोग जो थे, वाइट फेस लोग जो थे, तो ये लोग कहते थे कि सारी जो पॉजिटिविटी है वो हम लोगों में है और सारी जो नेगेटिविटीज़ है वो ओरिएंट्स में है, मतलब ब्लैक लोगों में है। तो ये बातें एडवर्ड सैयद ने की। होमी के बाबा, ये भी ये इंडिया से ताल्लुक़ रखते थे, ठीक है। ये इसने भी बहुत ज़्यादा काम किया postcolonial literature में। उसका जो मेन इम्पॉर्टेंट वर्क है वो है the location of culture. Chinua Achebe, Chinua Achebe जो है इसने थिंग्स फॉल अपार्ट लिखा था, जो कि एक ज़बरदस्त किस्म का नावल है जो कि हार्ट ऑफ डार्कनेस के रिएक्शन में लिखा गया था। अगर आप लोग थिंग्स फॉल अपार्ट और हार्ट ऑफ डार्कनेस को पढ़ेंगे तो आप लोगों को कंप्लीट postcolonial literature की समझ आ जाएगी और आप लोगों को पता लग जाएगा कि postcolonial literature में किस तरह से इस थिंग्स फॉल अपार्ट ने अपना रोल अदा किया, किस तरह से इसने colonial literature को आंसर किया, कौन कौन से एलिगेशंस, कौन कौन से इल्ज़ामात लगाए थे अंग्रेज़ों ने जो कि हार्ट ऑफ डार्कनेस में मेंशन्ड है और थिंग्स फॉल अपार्ट में उसको आंसर किया गया है। इकबाल अहमद, इकबाल अहमद ये भी postcolonial राइटर्स है, पाकिस्तान से ताल्लुक़ रखते हैं। इसने बहुत ज़्यादा लोगों के हकूक़ के लिए जदोजहद की। इसके साथ साथ हमारे पास है गायत्री स्पिवाक, जो कि इंडिया से ताल्लुक़ रखते हैं। ये एक फेमिनिस्ट राइटर है, ठीक है, जो कि फ़ीमेल के हकूक़ के लिए बात करते हैं। ये कहती हैं कि जो सबल्टर्न है, सबल्टर्न मीन फीमेल, वो फीमेल जो जिस जिनसे आज़ादी छीनी गई हो। इसका एक वर्क है, एक ऐसे है can the subaltern speak. ये इसका मेन एंड इम्पॉर्टेंट वर्क है जो कि औरतों के हकूक़ के लिए लिखा गया है। ये कहते हैं कि अंग्रेज़ों से पहले भी औरतों के साथ नाइंसाफ़ी हुई, अंग्रेज़ जब आए तो उन्होंने भी औरतों के साथ नाइंसाफ़ी की, और अंग्रेज़ चले जाने के बाद जो कॉलोनाइज्ड लोग थे, आज़ादी के बाद भी इन्होंने औरतों के साथ नाइंसाफ़ी की, और तो और औरतों के साथ औरतों ने भी नाइंसाफ़ी की, और औरतें अभी तक ग़ुलाम हैं। तो दोस्तों ये था colonial and postcolonial literature. दोस्तों अगर आप लोगों को इस टॉपिक में कोई भी प्रॉब्लम है तो आप लोग बराए मेहरबानी कमेंट बॉक्स में मेंशन करें। अगर ना हो तो आप लोग लोग मुझे व्हाट्सएप पर भी मैसेज कर सकते हैं। Thank you very much.